यहाँ पर अपन देखें तो अपने को दो स्फीयर दे रखे हैं। फर्स्ट वाले की रेडियस आर ए, सेकेंड वाले की रेडियस है आर बी। और चार्ज डेंसिटी की अगर अपन बात करें तो इनकी चार्ज डेंसिटी वेरिएबल है, रो ए इक्वल टू इसमें दे रखा है अपने को के आर. और रो बी की वैल्यू देखें तो ये दे रखा है two K by R, rho A equal to K R. हमें आर ए की वैल्यू गिवन है वन, आर बी की वैल्यू अपने को यहाँ पर गिवन नहीं है। अब अपने को इसमें पूछा है कि which of the following options statements is are correct. तो इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले चार्ज की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ए के अगर अपन चार्ज की वैल्यू कैलकुलेट करें तो चार्ज डेंसिटी वेरिएबल है, इसीलिए चार्ज की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए अपने को इंटीग्रेशन करना होगा। तो हम क्या करते हैं कि सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पर जाकर डी आर थिकनेस का एक एलिमेंट कंसिडर कर लेते हैं। तो ये डी आर थिकनेस का एक एलिमेंट कंसिडर कर लिया हमने। इस एलिमेंट का अगर अपन वॉल्यूम की बात करेंगे तो इस एलिमेंट का जो वॉल्यूम होगा डी वी, वो बन जाएगा four pi R square D R. ये इसका वॉल्यूम हो गया। अब अगर मुझे स्फीयर ए का टोटल चार्ज कैलकुलेट करना है तो टोटल चार्ज के लिए हम कैलकुलेट करेंगे पहले एलिमेंट का चार्ज। तो एलिमेंट के लिए अगर अपन देखें चार्ज डेंसिटी की वैल्यू अपने को गिवन है, चार्ज डेंसिटी की वैल्यू अपने को दे रखा है के आर, वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दिया। इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं हम जीरो से लेकर वन तक, टोटल चार्ज की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ से अपने पास में इसके टोटल चार्ज की वैल्यू अपन देखते हैं कि टोटल चार्ज की वैल्यू कितनी आती है। तो ये बन जाएगा अपने पास फोर पाई के और आर की पावर थ्री, तो ये बन जाएगा आर की power four upon four. Limit put कर देंगे जीरो टू वन, तो ये बन जाएगा अपने पास में पाई के और डिवाइडेड बाय फोर, वन की पावर फोर करेंगे, four pi K divided by four, one की पावर फोर, यानी ये अपने पास में चार्ज की वैल्यू जो आएगी वो चार्ज की वैल्यू बन जाएगी पाई के। फिर अगर अपन चार्ज टू के लिए कैलकुलेट करते हैं, स्फीयर बी का टोटल चार्ज कैलकुलेट करते हैं, तो फिर से हम एक एलिमेंट कंसिडर करेंगे। एलिमेंट का वॉल्यूम अपने को पता है four pi R square D R. इस छोटे से एलिमेंट का charge equal to charge density जो कि दे रखी है टू के बाई are, तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया, इंटीग्रेशन कर लेते हैं वन से लेकर आर तक। तो हमें पता है कि इसकी रेडियस यहाँ से स्टार्ट होगी बी की वन से लेकर आर बी तक। तो अगर अपन इसको वन से लेकर स्मॉल are तक इंटीग्रेट कर लेते हैं तो यहाँ से इंटीग्रेशन से अपने को इस बी के टोटल चार्ज की वैल्यू मिल जाएगी। फिर हम क्या करते हैं कि इन दोनों के चार्ज को ऐड कर लेते हैं। तो दोनों के चार्ज को अपन ने ऐड कर दिया, वन का चार्ज, ए का चार्ज और बी का चार्ज, ये टोटल चार्ज आ गया। अब सारे ऑप्शंस को देखते हैं कि इसमें कौन कौन से ऑप्शंस करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन ए के अंदर दे रखा है R B equal to root three by two then electric field is zero everywhere outside B. देखो आउटसाइड बी के लिए हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो तभी पॉसिबल हो पाएगी जब इसका टोटल चार्ज जीरो है।
अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि आउटसाइड पॉइंट के लिए सारा का सारा चार्ज सेंटर पे कंसिडर कर सकते हैं, और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर इस आउटसाइड पॉइंट पर अपने को जीरो करना है तो टोटल चार्ज जीरो होना चाहिए, यानी ये क्यू नेट की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। तो हम इस क्यू नेट की वैल्यू को जीरो कर लेते हैं। क्यू नेट की वैल्यू को अगर अपन जीरो करते हैं तो यहाँ से मुझे आर बी की वैल्यू मिलती है रूट थ्री बाई टू। लेकिन ऑप्शंस के अंदर अगर अपन देखें तो ऑप्शन में दे रखा है root three by root two, जो कि गलत है। तो इसमें ए ऑप्शन जो दे रखा है वो तो गलत है। अब बी ऑप्शन पे आते हैं। बी ऑप्शन में दे रखा है R B equal to three by two then electric potential just outside B is K by epsilon naught. तो आउटसाइड पॉइंट पर अगर अपन देखें कि electric potential just outside B मतलब यहाँ पर कैलकुलेट करना है अपने को, जस्ट आउटसाइड के लिए सारा का सारा चार्ज अपन कंसिडर कर सकते हैं सेंटर पर। अब अगर हम सारा चार्ज सेंटर पे कंसिडर करते हैं तो आउटसाइड में पोटेंशियल की वैल्यू कितनी आएगी? तो आउटसाइड में पोटेंशियल के लिए सारा चार्ज सेंटर पे होगा तो के क्यू बाई आर, के की जगह one by four pi epsilon naught Q net divided by R B. ये अपन ने क्यू नेट की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, फिर अपन ने इसमें आर बी की वैल्यू पुट कर दी थ्री बाई टू, तो इसमें आंसर आता है K by epsilon naught. Given option भी यही है, इसका मतलब बी ऑप्शन जो दे रखा है अपने को वो करेक्ट है। सी पे आते हैं। सी पे दे रखा है R B equal to two then total charge of the configuration. देखो टोटल चार्ज की वैल्यू अगर कैलकुलेट करना है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आर बी की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर लेंगे। तो आर बी की वैल्यू सब्सटीट्यूट करके कैलकुलेट जब हम कर दें सी ऑप्शन में, तो ये आर बी की वैल्यू पुट की हमने टू गिवन है, तो यहाँ से आंसर आता है थर्टीन पाई के, लेकिन हमारे ऑप्शन में दे रखा है फिफ्टीन पाई के, यानी ये ऑप्शन जो दे रखा है वो गलत है। डी ऑप्शन पे आते हैं। डी ऑप्शन में दे रखा है R B equal to five by two then the magnitude of electric field just outside B is. तो जस्ट आउटसाइड के लिए सारा चार्ज सेंटर पे कंसिडर कर लेंगे, और अगर अपन यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जस्ट आउटसाइड में कैलकुलेट करना चाहते हैं तो ये सारा चार्ज सेंटर पे कंसिडर किया तो K Q divided by R square, ये क्यू की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, और यहाँ पर फाइनली सॉल्व करते टाइम पर हमने आर की वैल्यू फाइव बाई टू सब्सटीट्यूट कर ली। जब हम ये सब्सटीट्यूट करके सॉल्व करते हैं तो ये आता है twenty two K by twenty five epsilon naught. Option में जो अपने को दे रखा है वो इससे मैच नहीं कर रहा है, यानी ये ऑप्शन भी रॉन्ग ऑप्शन है। तो इसमें ओनली करेक्ट ऑप्शन जो दे रखा है अपने को वो है बी। ये क्वेश्चन के अंदर अपने को दो सर्किट दे रखे हैं, सर्किट वन और सर्किट टू। यहाँ पर एक स्विच दे रखा है एस वन, इधर एक स्विच दे रखा है एस टू। अब अपने को ये दे रखा है कि P1 और P2 इसमें पावर से circuit one circuit two when switch S one and S two are in open conditions respectively. Q1 and Q2 are the power dissipation in circuit 1 and circuit 2 when the switch S1 and S2 are closed conditions respectively. Which of the following statement is are correct? तो पहले अपन यहाँ पर देखते हैं कि अगर ये सर्किट के अंदर स्विच S1 open है सर्किट नंबर वन के अंदर, तो हम यहाँ पर देखें कि अगर सर्किट के अंदर स्विच ओपन है तो यहाँ से मान लो सर्किट में करंट फ्लो करता है, स्विच में से नहीं जाएगा तो ऊपर से R1 में चला जाएगा। तो ये हमने सर्किट को ड्रॉ करके देख लिया। R1, R2, R3 की वैल्यू जो अपने को गिवन है यहाँ पर R1 equal to one है, R2 equal to two है, R3 equal to three ohm दे रखा है। तो हमने यहाँ पर R1, R2, R3 इनकी वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर लिया।
R one, R two, R three की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करके जब हमने सर्किट को ड्रॉ किया तो ये सर्किट बना। यहाँ दे रखा है R one by two, R one की वैल्यू वन ओम है तो ये पॉइंट फाइव हो गया। अब इसमें ये टू और थ्री ओम सीरीज में है, टू और थ्री हो गया फाइव, फाइव और पॉइंट फाइव पैरेलल में, तो इनका इक्विवेलेंट आएगा five into point five upon five plus point five, और ये जो पूरा इक्विवेलेंट आएगा ये वन ओम के साथ सीरीज में है तो प्लस में वन कर दिया, तो ये आर सी वन लिख दिया हमने। जब सर्किट के अंदर स्विच एस वन ओपन है तब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू को हमने लिखा आर सी वन, तो ये आता है सिक्सटीन बाई इलेवन। अब सर्किट नंबर टू पर चलते हैं। सर्किट नंबर टू के अंदर अगर ये स्विच एस टू ओपन है तो ऐसे कंडीशन में मान लो कि इधर से अगर सर्किट में करंट फ्लो करता है तो एस टू ओपन होने पर इस सर्किट में यानी टू आर थ्री में करंट फ्लो नहीं होगा। तो उस फिर सर्किट को ड्रॉ करके देखते हैं तो ये आर वन, आर टू और आर थ्री इसको हटा देते हैं। इसको हटा देते हैं तो तीनों पैरेलल में आ गए। तीनों पैरेलल में आ गए तो इनका equivalent one by one plus one by two plus one by three, यहाँ से हमने आर सी टू की वैल्यू कैलकुलेट कर ली तो ये आर सी टू की वैल्यू अपने पास आ गई सिक्स बाई इलेवन। अब ये तो हमने कैलकुलेट करके रख लिया रेजिस्टेंस की वैल्यू जब सर्किट में स्विच एस वन और एस टू ओपन है। अब सर्किट में मान लो स्विच एस वन को हम क्लोज कर देते हैं तो क्लोज करने पर इसका सर्किट किस तरह का बनेगा। अब इसमें देखो कि ये सर्किट के अंदर रेजिस्टेंस आर वन दे रखा है। जैसे ही ये स्विच एस वन को हम क्लोज करेंगे ये आर वन के पैरेलल में एक जीरो रेजिस्टेंस आ गया, यानी ये सर्किट जो है वो ओपन सर्किट बन गया। तो हम इस सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करके देखते हैं। तो ये सर्किट में देखें ये वन ओम, ये टू ओम, ये थ्री ओम, ये पॉइंट फाइव और यहाँ पर स्विच एस को क्लोज करने पर ये सर्किट शॉर्ट सर्किट बन गया। यहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो गया, यानी सर्किट में बैटरी से जब करंट फ्लो होगा तो यहाँ से करंट फ्लो होकर इस वन ओम में नहीं जाएगा, सारा करंट जो होगा वो इधर से फ्लो होकर इधर फ्लो होकर इसमें चला जाएगा। फिर यहाँ पर और यहाँ पर दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा, फिर ऐसे फ्लो होगा। जब इस वन ओम में करंट ही नहीं जा रहा तो हम इसको सर्किट से हटा देते हैं। तो ये सर्किट के अंदर बन गया two ohm, three ohm, point five ohm. हमने इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू कैलकुलेट करी, टू और थ्री सीरीज में तो यह होगा फाइव, फाइव और पॉइंट फाइव पैरेलल में, तो इसका equivalent resistance five into point five upon five point five. यहाँ से अपने आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट किया, ये फाइव बाई इलेवन यानी नियरली पॉइंट फोर फाइव के करीब आता है। अब दूसरे सर्किट पर बात करते हैं। दूसरे सर्किट की अगर अपन बात करें सर्किट टू में, तो जब अपन इस एस टू को क्लोज कर देंगे तो एस टू को क्लोज करने पर सर्किट से करंट जो फ्लो होगा वो इस टू आर थ्री से भी फ्लो करेगा, यानी ये तो रहेंगे ही सही, साथ में टू आर थ्री भी रहेगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि सर्किट में अगर टू आर थ्री भी रहता है तो अपन यहाँ पर देखें सर्किट किस तरह का बनेगा। तो ये सारे रेजिस्टेंसेस लगा दिए, सारे के सारे पैरेलल में है। पैरेलल में हमने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू कैलकुलेट कर ली, तो सर्किट में आर सी की वैल्यू आती है जीरो पॉइंट फाइव ओम। अब अपन यहाँ पर पावर की अगर बात करें तो देखो इसमें दो कंडीशंस होती है कि अगर पावर में अपने को दे रखा है वोल्टेज सेम है तो उसको कंपेयर करो वी स्क्वायर बाय आर से, और अगर अपने को दे रखा है कि करंट सेम है तो उसको कंपेयर करो आई स्क्वायर इंटू आर से।
तो ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस के अंदर देखें ए ऑप्शन में when a voltage source of 6 volt is connected across A and B in both the circuit, P2 greater than P1। देखो इसमें वोल्टेज सोर्स 6 वोल्ट का मतलब यहाँ और यहाँ पर दोनों जगह 6 वोल्ट 6 वोल्ट हमने कनेक्ट कर दिया। तो अगर अपन 6 वोल्ट कनेक्ट कर देते हैं यानी वोल्टेज सेम है, तो वोल्टेज अगर सेम है तो यहाँ पर इक्वेशन में देखें पावर P इक्वल टू होगा V square divided by R। अब पावर ज़्यादा किस में होगी, जिसमें रजिस्टेंस कम उसमें पावर ज़्यादा होगी। हम यहाँ पर चेक करके देखते हैं कि इसमें रजिस्टेंस कम कौन सा है, सिक्सटीन बाई इलेवन है और ये सिक्स बाई इलेवन, यानी सेकंड वाले केस के अंदर रजिस्टेंस कम है और अगर सेकंड वाले केस में रजिस्टेंस कम है तो इसमें पावर ज़्यादा होगा। तो ये आर सी टू कम है, इसका मतलब पी टू की वैल्यू ज़्यादा होगी, P two greater than P one, because इसमें R C two less than R C one है, R C two less than R C one है। अब ये ऑप्शन की अगर अपन बात करें तो ये ऑप्शन जो है वो तो सही है। बी पर देखते हैं, बी में दे रखा है constant current source two ampere is connected across A B in both circuits. Constant current source अगर दोनों जगह कनेक्ट कर दिया तो हम यहाँ पर देखें कि इक्वेशन कौन सी अप्लाई करेंगे, तो हम यहाँ पर इक्वेशन अप्लाई करेंगे पावर की P equal to I square R। अब P equal to I square R में अगर अपन देखें करंट सेम है तो रजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होगा, और रजिस्टेंस की हम बात करें तो resistance R C two less than है आर सी वन, तो पावर जो बनेगा वो भी क्या होगा, पी टू लेस देन होगा पी वन। तो इसमें देखते हैं अपने को क्या दे रखा है, P two less than P one ही दे रखा है, यानी ये ऑप्शन भी सही है। सी ऑप्शन में देखें कि कांस्टेंट सोर्स कनेक्टेड है A and B, Q one greater than P one. अब क्यू वन और पी वन में अगर अपन देखें तो पी वन के अंदर यानी कि स्विच क्लोज करने से पहले ये रजिस्टेंस था सिक्सटीन बाई इलेवन। बाद में अगर अपन रजिस्टेंस की बात करते हैं तो रजिस्टेंस की वैल्यू बाद में अपने पास में स्विच क्लोज करने के बाद में हो गई फाइव बाई इलेवन, यानी रजिस्टेंस की वैल्यू कम हो गई। तो अपने यहाँ पर देखें कि resistance R C one dash is less than है आर सी वन। तो सेकंड केस में अगर अपन देखें तो अपने को वोल्टेज सोर्स दे रखा है, कांस्टेंट है, तो पावर पी की इक्वेशन लिखोगे V square divided by R, और जिसमें रजिस्टेंस कम होगा उसमें पावर ज़्यादा होगी। वन में कम है तो वन में पावर ज़्यादा होगी, यानी पी वन ग्रेटर देन होगा क्यू वन। इसमें देखते हैं P one greater than Q one, तो यहाँ पर अपने को जो दे रखा है ऑप्शन के अंदर P one greater than first case में Q one greater than P one दे रखा है। सी ऑप्शन में अगर अपन देखें तो उसमें दे रखा है voltage source six voltage connected across A B circuit one, Q one greater than P one. अब देखो इसमें अगर अपन सर्किट वन की अगर अपन बात करें तो पी वन का मतलब जब स्विच ओपन है तो रजिस्टेंस सिक्सटीन बाई इलेवन था। क्यू वन की अगर अपन बात करें यानी जब सर्किट हम क्लोज कर देते हैं तो ये फाइव बाई इलेवन है, यानी रजिस्टेंस की वैल्यू जो अगर अपन देखें तो रजिस्टेंस यहाँ पर कम हो गया, यानी R C one dash is less than R C one.
अब यहाँ पर पावर की वैल्यू अपने को दे रखा है, कैलकुलेट करना है, और वोल्टेज सोर्स जो दे रखा है वो सेम है, तो V square divided by R. तो यहाँ पर रजिस्टेंस कम है तो पावर ज़्यादा होगी। तो स्विच क्लोज करने के बाद रजिस्टेंस कम है, पावर इसमें ज़्यादा, यानी Q one greater than P one होगी। तो ये ऑप्शन जो दे रखा है Q one greater than P one, ये भी सही दे रखा है। डी ऑप्शन में देखें, constant current source is connected A and B in both circuits, then Q two greater than Q one. देखो कांस्टेंट करंट सोर्स अगर अपन कनेक्ट कर देते हैं क्यू वन क्यू टू, यानी कि इन और सर्किट में देखना है, तो यहाँ पर देखते हैं क्या इक्वेशन लिख सकते हैं। तो कांस्टेंट करंट सोर्स के लिए अपन पावर की इक्वेशन लिख सकते हैं आई स्क्वायर इंटू आर। अब इसमें अगर अपन कंपेयर करके देखें तो आर सी वन और आर सी टू के अंदर हमें यहाँ पर पता लग रहा है कि ये पॉइंट फोर फाइव है, ये पॉइंट फाइव है, यानी सेकंड केस में रजिस्टेंस ज़्यादा है। सेकंड सर्किट में रजिस्टेंस ज़्यादा है, यानी सेकंड सर्किट के अंदर पावर भी ज़्यादा होगा, यानी ये power consumption Q two greater than होगा क्यू वन। हमें इसमें देखें तो Q two less than Q one दे रखा है, यानी ये ऑप्शन जो दे रखा है वो गलत है, यानी करेक्ट इसका आंसर होंगे A B and C. Question में हमें गिवन है कि बबल है, इसका सरफेस टेंशन एस दे रखा है और बबल के अंदर आइडियल गैस है। रेशियो ऑफ स्पेसिफिक हीट यानी सी पी बाई सी वी की वैल्यू अपने को दे रखा है फाइव बाई थ्री और bubble expose to atmosphere always retains its spherical shape. When the atmospheric pressure is P A one, radius दे रखा R one, atmospheric pressure temperature T one दे रखा है, प्रेशर अगर पी ए टू है, इसकी रेडियस की वैल्यू अपने को are to दे रखा है, टेम्परेचर है T two. Which of the following statement is are correct. पहले तो अपन देखें कि अगर ये स्फेरिकल बबल दे रखा है, इसकी रेडियस की वैल्यू अगर स्मॉल are दे रखा है, तो यहाँ पर आउटसाइड में अगर प्रेशर पी ए है तो इनसाइड में गैस का जो प्रेशर होगा वो P A plus four S divided by R के इक्वल होगा। जैसे सोप बबल के अंदर डबल लेयर होती है तो एक्सेस प्रेशर की value four S by R, तो इनसाइड प्रेशर की value P A plus four S by R. फिर अगर अपन यहाँ पर देखें कि अगर किसी ऑप्शन में दे रखा परफेक्ट हीट इंसुलेटर, तो परफेक्ट हीट इंसुलेटर के अंदर एडियाबैटिक प्रोसेस होगा और एडियाबैटिक प्रोसेस के अंदर P V to the power gamma equal to constant. या टेम्परेचर के टर्म में अगर अपन देखें तो टेम्परेचर के टर्म में इसकी इक्वेशन जो बनेगी वो इक्वेशन बनेगी P की power one minus gamma T to the power gamma equal to constant. अब हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन में दे रखा ए ऑप्शन में if the surface of the bubble is perfect heat insulator then R one power five upon R two power five equal to. तो देखो अगर परफेक्ट हीट इंसुलेटर है तो ये इक्वेशन जो बनेगी वो एडियाबैटिक प्रोसेस का बनेगा और एडियाबैटिक प्रोसेस में अपन इक्वेशन लिखेंगे तो ये इक्वेशन बनेगी P A one plus four S by R one into four by three pi R one cube.
power gamma, gamma की वैल्यू अपने पास कितनी है five by three equal to बन जाएगा P A two plus four S divided by R two. Volume की वैल्यू लिखोगे तो ये बन जाएगा four by by three R two की power three power five by three. अब अगर अपने को यहाँ पर कैलकुलेट करना है तो R one to the power five, four by three pi, four by three pi तो कट जाएगा, R one upon R two power five equal to ये बनेगा P A two plus four S by R two upon P A one plus four S by R one. यहाँ पर अगर अपन ऑप्शन में देखें तो ये अपने को जो ऑप्शन दे रखे हैं उसमें two S by R two और two S by R one दे रखा है, इसलिए ये ऑप्शन जो है वो रॉन्ग ऑप्शन है। बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन में दे रखा है that surface of the bubble is a perfect heat insulator, यानी इसमें भी एडियाबैटिक प्रोसेस है, then total internal energy of the bubble including surface energy does not change with the external atmospheric pressure. तो देखो इसमें एक्सटर्नल एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होगा, इसमें रेडियस अगर चेंज हो रही है तो एक्सटर्नल एटमॉस्फेरिक प्रेशर वर्क करेगा और वो वर्क जो करेगा उससे internal energy plus surface energy की वैल्यू जो होगी उसमें चेंज होगी, तो वो इंक्रीज डिक्रीज हो सकती है, लेकिन इसने बोला है चेंज जीरो होगा, तो ये ऑप्शन जो है वो रॉन्ग ऑप्शन है। सी ऑप्शन पे आते हैं। सी में दे रखा है if the surface of the bubble is perfect heat insulator, heat conductor and change in atmospheric temperature is negligible then. देखो अगर ये परफेक्ट हीट कंडक्टर है यानी इजीली हीट कंडक्ट कर सकता है, तो यहाँ पर जो प्रोसेस होगा वो प्रोसेस होगा आइसोथर्मल। आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए अपन इक्वेशन लिख सकते हैं P one V one equal to P two V two. तो ये बन जाएगा पी ए वन प्लस में four S divided by R one into volume four by three pi R one cube equal to P A two plus four S divided by R two, और वॉल्यूम की वैल्यू अपने पास आ जाएगी four by three pi R two cube. Four by three pi four by three pi इसमें कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से अपने पास बन जाएगा R one upon R two power three equal to बन जाएगा P A two plus four S by R two upon P A one plus four S by R one. ये अपने पास इक्वेशन बन गई। अब डी ऑप्शन पे आते हैं, यानी ये ऑप्शन अगर अपन देखें तो ये ऑप्शन सही दे रखा है, सी ऑप्शन करेक्ट है। डी पर देखते हैं, if the surface of the bubble is perfect heat insulator then T two by T one. देखो इसमें टी और पी में अपने को रिलेशन यूज करना पड़ेगा। हमें पता है एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए पी की power one minus gamma, T की power gamma equal to constant. P की power one minus gamma, T की power gamma equal to constant, T की power gamma equal to constant. तो यहाँ पर अगर अपन देखें ये टी की power gamma equal to constant, तो फर्स्ट कंडीशन में अगर अपन यहाँ पर देखेंगे तो ये प्रेशर की वैल्यू होगी P A one plus four S divided by R one power one minus gamma की value four S by R one, one minus gamma की जगह five by three temperature T one power gamma की जगह five by three equal to P A two plus four S divided by R two power one minus five by three T two power five by three. यहाँ से अपने पास में इक्वेशन जो बनेगी, ये इक्वेशन में देखें तो T one upon T two power five by three equal to बन जाएगा P A two plus four S divided by R two upon P A one plus four S divided by R one power minus two by three. अब माइनस टू बाई थ्री है तो इसको अपन प्लस टू बाई थ्री अगर बनाते हैं तो ये बन जाएगा T one upon T two power five by three equal to बन जाएगा P A one plus four S divided by R one plus upon P A two plus four S divided by R two power two by three. अब टी वन और टी टू का अगर मुझे रेशियो कैलकुलेट करना है तो दोनों तरफ पावर थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दोनों तरफ पावर थ्री बाई फाइव कर देते हैं, तो ये पावर थ्री डिवाइडेड बाय फाइव। तो यहाँ पर अपन देखेंगे तो T one upon T two का जो रेशियो आएगा ये बन जाएगा P A one plus four S divided by R one upon में आ जाएगा P A two plus four S divided by R two power two by five. अब ऑप्शंस में देखते हैं। ऑप्शन में अगर अपन देखें तो T two by T one power five by two दे रखा है, तो हम यहाँ पर देखें कि ये वाला जो ऑप्शन अपने को दे रखा है T two by T one की power five by two equal to P A two plus four S by R two upon P A one plus four S by R one, ये भी अपने को करेक्ट ऑप्शन दे रखा है। तो इसके करेक्ट आंसर जो होंगे वो होंगे सी और डी। यहाँ अपने को दे रखा है एक डिस्क है, इसकी रेडियस are है, uniform positive charge density sigma दे रखा है, एक्स वाई प्लेन के अंदर है, सेंटर एट द ओरिजिन दे रखा है। तो ये अपने को एक डिस्क गिवन है एक्स वाई प्लेन में, सेंटर इसका ओरिजिन पर है, ये जेड एक्सिस है, ये जेड डिस्टेंस है, इसकी रेडियस की वैल्यू अपने को आर गिवन है। अब इसमें दे रखा है Coulomb potential along Z axis V Z is given by, ये पोटेंशियल के इक्वेशन गिवन है। Particle of charge Q is placed initially at rest at the point on the Z axis with Z equal to Z naught. तो पार्टिकल यहाँ पर इनिशियली रेस्ट पर है, चार्ज क्यू है, इनिशियल वेलोसिटी इसकी जीरो है। In addition to Coulomb force the particle experiences a vertical force F equal to minus C K. तो ये फोर्स अगर अपन देखें तो ये फोर्स एक कांस्टेंट फोर्स है, इसकी डायरेक्शन जो दे रखी है वो नेगेटिव जेड एक्सिस के अलोंग है, ये सी।
फोर्स इस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है with c greater than zero. Beta equal to अपने को गिवन है two C epsilon naught divided by Q sigma. Which of the following statement is are correct. तो अब यहाँ पर देखो कि पहले तो ये देखें कि ये जो अपने को वैल्यू गिवन है इससे हम सी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। तो सी की वैल्यू अपने पास आ जाएगी beta Q sigma divided by two epsilon naught. Particle को यहाँ से रिलीज किया है, फिर ऑप्शंस में अपने से पूछा कि पार्टिकल जो होगा वो ओरिजिन पर पहुँचेगा या नहीं पहुँचेगा। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक वर्क एनर्जी थ्योरम लगा लेते हैं। वर्क एनर्जी थ्योरम में work done by electric force plus work done by external force is equal to K final minus K initial. Electric force यहाँ पर कंजर्वेटिव फोर्स है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फोर्स का work done Q into V initial minus Q into V final plus work done by external force K final minus K initial. External force यहाँ पर जो है वो सी फोर्स लग रहा है। अब ये पार्टिकल अगर यहाँ से यहाँ तक मूव करता है तो फोर्स लगा सी और डिस्प्लेसमेंट हुआ जेड नॉट, तो इसका वर्क हुआ सी इंटू जेड नॉट, ये फाइनल काइनेटिक एनर्जी। हमने यहाँ पर क्या किया कि we initial और we final की वैल्यू पुट कर दी। फाइनली अगर ये सेंटर पर पहुँचता है तो सेंटर पॉइंट पर अगर अपन देखेंगे तो इस जेड की वैल्यू होगी जीरो, जेड की वैल्यू जीरो होगी तो ये सिर्फ आर रह जाएगा। तो ये फाइनली सेंटर पर पहुंचा तो ये जेड की जगह ये वाले इक्वेशन जो होगी वो बन जाएगा Q sigma divided by two epsilon naught into R. इस एक्सटर्नल फोर्स का work done C Z naught equal to K final. हमने इसमें सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, सी की वैल्यू पुट कर दी, Q sigma by two epsilon naught बाहर कंसिडर कर लिया अपन ने। जब अपन ने फाइनली इसमें सारी वैल्यू रखकर ये सॉल्व किया तो ये फाइनल काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू आ गई। अब इसमें जो भी ऑप्शंस दे रखे हैं उसमें बीटा की वैल्यू गिवन है one by four, Z naught की वैल्यू गिवन है अपने को, वो ऑप्शंस पुट करके देखते हैं। अगर इसमें के फाइनल की वैल्यू पॉजिटिव आ जाता है इसका मतलब पार्टिकल ओरिजिन पर पहुंचेगा, और अगर के फाइनल की वैल्यू नेगेटिव आ गई इसका मतलब इससे पहले ही कहीं पर रेस्ट पर आ गया होगा। तो इसमें जितने भी ऑप्शंस दे रखे हैं उसमें बीटा और जेड नॉट की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते जाएंगे। तो जब इसमें सारे ऑप्शन से बीटा और जेड नॉट की वैल्यू सब्सटीट्यूट करके पुट करते हैं तो इसके करेक्ट आंसर आते हैं ए, सी एंड डी। यहाँ पर अपने को एक वाई डी एस सी का सेटअप दे रखा है जिसमें मोनोक्रोमेटिक लाइट इंसिडेंट होती है। इसमें एक स्लिट एन वन मीडियम है, दूसरी स्लिट एन टू मीडियम है। यहाँ पर एक डिटेक्टर दे रखा है थीटा एंगल पर, और इसने दे रखा है कि थीटा जो है वो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के इक्वल है। अब अपने को इसमें ऑप्शंस पता करने हैं कि कौन कौन से ऑप्शंस जो हैं वो करेक्ट है। तो मैंने यहाँ पर देखा कि ये लाइट अगर अल्फा एंगल पर आती है, इधर थीटा एंगल पर रिफ्रैक्ट हुई, थीटा एंगल पर रिफ्रैक्ट होती है तो ये वाला एंगल थीटा है, तो यहाँ से एंगल अगर अपन देखेंगे तो ये एंगल 90 माइनस थीटा आएगा, ये एंगल 90 माइनस थीटा, तो ये लाइट रे रिफ्रैक्टेड मैंने बनाई एक, इधर से जो लाइट रे इंसिडेंट हुई ऊपर वाले स्लिट पर वो भी रिफ्रैक्ट हुई। मैं इसमें क्या करता हूँ कि अगर ये रिफ्रैक्टेड लाइट रे बनाई तो एक ट्रायंगल कंसिडर कर लेते हैं, ट्रायंगल ए बी ई।
इस ट्रायंगल ए बी ई के अंदर देखेंगे तो ये भी एंगल अपने पास में कितना है, थीटा। ये एंगल थीटा, तो यहाँ से टेन थीटा इक्वल टू अपने पास आ जाएगा A B upon B E. B E दोनों स्लिट के बीच का सेपरेशन है जो कि डी दे रखा है। तो यहाँ से मैंने कैलकुलेट कर लिया कि डिस्टेंस ए बी की वैल्यू कितनी होगी डी टेन थीटा के इक्वल। अब मुझे इसमें क्या करना है कि एक्स्ट्रा पाथ कैलकुलेट करना है। तो एक्स्ट्रा पाथ जो होगा, यहाँ से हम ए पॉइंट से अगर इस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो ये एक्स्ट्रा पाथ बनेगा बी सी, और अगर बी से परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो एक्स्ट्रा पाथ इधर से आएगा ए डी। तो अब पहले मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर लेता हूँ कि बी सी की वैल्यू कितनी होगी। तो इसके लिए मैं ट्रायंगल सेलेक्ट करता हूँ, triangle A B C. A B C triangle में अगर अपन देखेंगे तो यहाँ से साइन अल्फा की वैल्यू आएगी बी सी अपॉन में ए बी। ए बी अपन पहले से कैलकुलेट कर चुके हैं डी टेन थीटा, तो ये बी सी इक्वल टू बन गया D tan theta sine alpha. फिर अपन यहाँ पर कैलकुलेट करना चाहते हैं ए डी कितना होगा। ए डी कैलकुलेट करने के लिए अपन ने यहाँ पर ट्रायंगल सेलेक्ट किया ए बी डी। इस ट्रायंगल से हम देखेंगे तो साइन थीटा की वैल्यू आएगी ए डी अपॉन में ए बी। ए बी हमारे पास पहले से है, यहाँ से ए डी की वैल्यू आ गई D tan theta into sine theta. अब अपने को पता है कि जो मीडियम है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू है। ऑप्टिकल पाथ की लेंथ अपने को कैलकुलेट करनी होगी। तो ऑप्टिकल पाथ की लेंथ कैलकुलेट करने के लिए हम इस डिस्टेंस बी सी को मल्टीप्लाई करेंगे एन वन से और ए डी को मल्टीप्लाई करेंगे एन टू से। तो path difference equal to N one B C minus में एन टू ए डी। अब अपन ने बी सी और ए डी की वैल्यू पुट कर दी, डी टेन थीटा तो इन दोनों में कॉमन आ गया, ये ब्रैकेट में आ गया N one sine alpha minus N two sine theta. अगर अपन यहाँ पर स्नेल्स लॉ की इक्वेशन अप्लाई करते हैं तो स्नेल्स लॉ की इक्वेशन बनेगी N one sine alpha equal to N two sine theta, यानी ये दोनों तो इक्वल होते हैं। अगर ये दोनों इक्वल होते हैं तो ये कैंसिल हो गया, तो पाथ डिफरेंस की वैल्यू हो गई जीरो, यानी कि यहाँ पर पाथ डिफरेंस जीरो होगा। फेज डिफरेंस की वैल्यू जो होगी वो भी कितनी आएगी, जीरो। अब फेज डिफरेंस अगर जीरो बन गया तो अपने को इसमें पूछ रखा phase difference between the two rays is independent of D. जब जीरो आ गया तो इंडिपेंडेंट ऑफ डी होगा, तो स्टेटमेंट सही है। टू रेज इंटरफेयर कंस्ट्रक्टिवली, अगर इनमें पाथ डिफरेंस जीरो बन रहा है तो डेफिनेटली इन दोनों के बीच में जो इंटरफेरेंस होगा वो भी कंस्ट्रक्टिव होगा। सी में दे रखा है phase difference between two rays depends on N one, हमें पता है फेज डिफरेंस तो जीरो हो गया तो ये एन वन पर डिपेंड नहीं करेगा, इंडिपेंडेंट ऑफ एन टू, ये गलत हो गया। Phase difference between the two rays vanishes only when certain values of D and the angle of incidence of them with theta being corresponding angle of refraction. हमें पता है कि ये फेज डिफरेंस की जो वैल्यू होगा वो डी पर और N one angle of incidence इन सब में से किसी पे भी डिपेंड नहीं करता, फेज डिफरेंस की वैल्यू तो जीरो होगी, इसलिए इसके सी और डी दोनों ऑप्शन रॉन्ग हो गए और करेक्ट आंसर है इसका ए एंड बी। यहाँ पर अपने को एक पीवी डायग्राम दे रखा है, मोनोएटॉमिक गैस जिसका गामा की वैल्यू फाइव बाई थ्री है। First compressed adiabatically from state A to B, then expand isothermally from state B to C.
आ, ये कुछ वैल्यूज गिवन है। प्रेशर जो दे रखा है वो किलो पास्कल के अंदर है। अब अपन यहाँ पर देखें कि ए टू बी के अंदर ये कंप्रेस किया अपने एडियाबेटिकली, बी टू सी में आइसोथर्मली ये ग्राफ जो है आइसोथर्मली इस तरह का नहीं बनेगा। आइसोथर्मली जो ग्राफ बनेगा वो इस तरह का कुछ ग्राफ बनेगा ऐसा, ठीक है। अब अपन यहाँ पर देखें कि पहले तो अपन देखें कि बी पॉइंट पर वॉल्यूम की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं कितना होगा। तो ए से लेकर बी तक जो प्रोसेस है वो एडियाबैटिक प्रोसेस है, इसमें इक्वेशन होगी P A V A power gamma equal to P B V B की पावर गामा। ए पर प्रेशर अपने को पता है, वॉल्यूम पता है, बी पे प्रेशर पता है, वॉल्यूम हमने कैलकुलेट कर लिया पॉइंट फोर आया। अब अगर अपने को बी पर वॉल्यूम की वैल्यू जीरो पॉइंट फोर मिल गई तो हम वर्क डन की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। अगर अब ए बी के अंदर वर्क डन की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो ए बी के अंदर वर्क डन होगा P A V A minus P B V B upon gamma minus one. P A V A, P B V B, gamma, इन सब की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं तो यहाँ पर वर्क डन आता है माइनस सिक्सटी किलो जूल। फिर इसके बाद में अपन देखें कि दूसरे प्रोसेस में अगर अपन कैलकुलेट करें आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर, तो आइसोथर्मल प्रोसेस में वर्क डन की जो वैल्यू आएगी वो वर्क डन की वैल्यू बनेगी N R T L N V C by V B. N R T की जगह अपन लिख सकते हैं P B V B L N V C by V B, P B V B और वी सी और वी बी की वैल्यू पुट कर दी, ये एल एन टू आएगा जिसकी वैल्यू अपने को डायरेक्टली गिवन है। ये सब्सटीट्यूट करते हैं तो वर्क डन की वैल्यू 84 किलो जूल आती है। फिर अगर अपन सी ए के अंदर वर्क डन कैलकुलेट करें तो सी ए प्रोसेस में वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसीलिए इसमें वर्क डन की वैल्यू होगी जीरो, तो सी ए में वर्क डन जीरो है। अब अगर अपन इन तीनों प्रोसेस में नेट वर्क डन कैलकुलेट करें A B plus B C plus C A, तो ये minus sixty plus eighty four plus zero equal to आ गया ट्वेंटी फोर। अब ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस में अगर अपन देखें कि अपने को जो दे रखा है कौन कौन से ऑप्शंस करेक्ट है, तो ए ऑप्शन में the magnitude of total work done in process A B C is one forty four, लेकिन हम अगर देखें तो magnitude of total work done जो था वो ट्वेंटी फोर किलो जूल है, तो ये ए ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया। बी में देखते हैं magnitude of work done in process B C eighty four है, तो बी सी में वर्क डन अपन ने कैलकुलेट किया था, बी सी के अंदर वर्क डन 84 किलो जूल आया था, ये स्टेटमेंट सही है। फिर सी ऑप्शन में देखते हैं magnitude of work done in process A B sixty kilo joule, ये भी सही है, यहाँ नेगेटिव है लेकिन मैग्नीट्यूड की बात कर रहा है। Magnitude of work done in process C A zero, ये भी सही है क्योंकि इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो इसलिए इसके करेक्ट आंसर्स हैं बी, सी एंड डी।